आज मैं बतारी हूं आपको बोडनेक बनाना इसको बनाना बहुत ही असान है तो बोडनेक के अंदर यह चीज होती है बहुत कम होती है क्योंकि यह जदा पहलावा होता है फिर इसको यहां पे जादा स्मार्ट लुक देने के लिए मैंने यहां पे इसमें मुण बीट्स लगा सकते हैं एक इसको बनाना और यह बयद लगाना बहुत ही अasson है तो चलेए फिर इसको बनाना स्ट करते है तो अअरो इसको आफ कर्ली कर लिए दॉर्ण बीड नानि इसको फिर्सिंग बनाना होगा तो इक दद़ ऊड़करणल लिए इसको मै सुम्ने रखनाउड लेंगर जा основ फो जाएगी डाइप कर दया रूंगी ओर यहां से हम इसको रखेंगी चार एंचे के छोड़ाया ओगा है और यहां से हमैं पैर की कटुंग नहीं रखूंगी 23 इंच उसके बाद फ्रेंट की में 4 इंच छार तो इस तरह से हम यह बॉलट टेंग बनाएंगे कल जो हम ढेता बीम हो इस तरह से देते हैं husband humor तरह हमारा इस तरह से आता है तो यहां से हम एक इंच रखेंगे पोर्णे से एक इंच यहां से रखेंगे बड़तावा बुकरम को और सब में इस तरह की बलाबर के निशान लगा लेंगे और इन निशानों को फिर आपस में मिला लेंगे कि अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे यहां से भी कटिंग करनी है यहां से भी करनी है तो ये देखें हमने back side की cutting करिए अब इसी तरह हमें front side की भी करनी होगी फुर तो front side जो है वो हम थोड़ा सा बढ़ा के रखेंगे आदे एंचिस को बढ़ा देंगे हम तो यहां से हम सिर्फ आदा इंचिस को बढ़ाएंगे और बाकि हमारा जो neck है वही रहेगा ये अब इसी तरह से यहां पर एक इंच का हम देंगे जितना हमने बैग वाले में दिया था अब यहां पर हमें सारे कपर पेस को पेस करना होगा तो यहां देखें इसमें कपड़ा इतना ज्यादा नहीं है तो हम यहां पर यह दो पीच है इसतरा के चाट को करेंगे आज़ को इसको यहां पर इस तरह से रखके इस थे शोबगा लेंगे इसको बार इप जिस तरह हमने एक लगा दोसरा अगला प्रसक्चल कर दें झालेоки बर में फ्लस्यादर मार्च चोड़ा लेंगे आप इसको यहां पर हम इस तरह करेंगे और इसमें सेंटर की क्रीज भी डाल लेंगे तो यहां सेंटर से हमने इसमें इस तरह क्रीज डाल लिए इसी तरह दूसरे वाली गले में भी करेंगे इस तरह शर्ट को भी डबल कर लेंगे और इसमें भी यहां भी सेंटर की डालेंगे इतु अ बहुत है नहीं दोनों को यह ने त्यूद हैं अम ध already यहां जिches को फोल कर देखें यह यह कैंए दोनों को मैंने तयार करते हैं अब यह हम से लेंगे पना तो हमें प्ररिंट में लाइंगे वम उपर से बेराबर लगा है यहां से लेख टे विए द्धे जय के फिली स्वार्स गल्यां तो इस तरह घुंजडा छिलाएं जमाल लें चले, ऐसको फिक्स हो जाता है cent, भी सचर्ण हे लगाये की सिलाई लगात हुआ हे लुक्त के ज्चाइ लें के रागे, पर यहां से पिने हटा थेंगे, साइब देंगे कारी कि यहांद पें दो करेंगे तो यहां पे इसको इस तरह टॉन करेंगे नांबं बिंद्ट करेंगे जब हम कट लगा लेते हैं तो बिल्कुल और नहीं से पिछे की तरफ चला क़ाला यहां पर नें तैयार हो गी är और यहां पर हम इसमें तुर्पाई कर लेंगे Lets Winds हमारा यह फ्रेंट साइड का बोटनेक तयार है तो अब यहां पर मुझे इसमें बीट्स लादें तो यह देखें इस तरह के बीट्स हैं तो इसके अंदर में गले में इससे डिजाइन करूंगी वह चलें इसको डिजाइन करते हैं कि तो सबसे पहले हमें यहां सेंटर में अगये और अगया से हम इस तरह से छोटा सा टांका ऊठाएंगे यहां से हमने यह दो मोति पहले लगाए अब हम यहां पर इंप न रर्म ह की तरफ हॉं इसमें आव इसको हम विसे इसके यहांपे नीचे तरगा ले लेंगे है कि इस तरह का हमारा क्रप्राइब कापन को कि हमने ब्राबर करके गलिके अंदर पूरी लगा यह जी कि फर्ट साइट आरे और यह बैक साइट का तो हमें इस तरह कोले करते ने हैं दोनों पर ऻोटर बनाएं तो इसको ये शुल्डर की शलाय की लगालिया तो इसको इस upright चलाइए यहां पर फुदी अंदर की तरफ चला जाएगा तो यहां पर मैं एक च्छी सिलाई लगा लेती हूं बैक साइट पर तुरपाई कर लूँगी तो देखें इस तरह शोल्डर की सिलाई भी कबर यहां पर कबर हो गई है यह हमारा खुबसूरा सा बॉड नेक भी तैयार होगी ह यहां पर जिस तरह में नहीं गले में लगा है इसी तरह कि आप दामन और आस्तिनों में भी लगा सकते हैं तो इनको लगाना भी बहुत असान है बिल्कुर सेकंड सेकंड के अंदर ही लग जाते हैं